सोलन बेपार मंडल के पदादिकारी शहर के सभी बाजारों में जाकर बेपारियों से मिलकर उनकी परिशानियों को दूर करने का पर्यास कर रहे हैं सोलन बेपार मंडल के अध्यक्ष मुकेश गुपता ने लकड बाजार का दौरा किया बहां के बेपारियों की मांग थी की बाजार की सड़क की हालत खस्ता हो चुकी है और रहगीर आते जाते समें सड़क खराब होने के कारण गिर रहे हैं कई रहगीर गंबी रूप से गायल भी हो चुके हैं जिसके चलते सोलन बेपार मंडल ने तुरंत संख्यान लिया और नगर परशित के अधिकारियों से मिलकर सड़क की मुरमत की बात पी कही और उनके आग्रेय पर सड़क रिपेर का काम आरम कर दिया जिसकी वज़े से लकड बाजार के बेपारियों में खुशी की लहर देखी चा रही है इस मौके पर सोलन ब्यापार मंडल के अधिक्ष मुकिश गुपता ने बताया कि अनलोक होने के बाद ब्यापार मंडल के सभी पदधिकारे सोलन के ब्यापारियों से मिलकर उनकी मांगों को परशचन तक न केबल पहुँचा रहे हैं बलकि उसे हल करने का परयास भी किया जा रहा है उन्होंने कहा कि लकड बाजार के ब्यापारी सड़क की खराब हालत को लेकर काफी दुखी थे इस मांगों नगर परशचत के समक्स रखा गया और सड़क का कारया अरम करवा दिया गया उन्होंने कहा कि सोलन ब्यापार मंडल का लक्षर सोलन के ब्यापारियों की आ बहन निलम उन्होंने हमें ये बताया कि मेरी दुकान के आगे जो पेबर ब्लॉक लगे हैं वो बहुत ज़्यादा बैठ गए है उबड़ खबड़ हो गए है एक तो यहाँ पर भरने वाला जो पानी है जब भी कोई स्कूटर वगर आता है तो उचल के मेरी दुकान के अंदर आते हैं जो गंदा पानी है उससे वो बहुत परशान थे साथ ही उनका कहना था कि यहाँ पर हरोज ही दो तिन लेडिस या जैंज यहाँ पर गिर जाते हैं तो उन्होंने इस समस्या को हमारे सामें रखा हमने इस समस्या को HDM साब के आगे मी रखा और EOMC से हमने इस बारे में उनको भी लिकर दिया कि इसका जल्दी से जल्दी समाधान किया जाए इस कारे का शुरू कर दिया गया है और हम उमीद कर रहे हैं कि एक दो दिन के अंदर में ये कारे कंप्लीट हो जाएगा और हमारे विपारी मेहन को जो से दिक्कत हो रही थी या आमजन को जो दिक्कत हो रही थी वो खतम हो जाएगी और विपारी ने हमें मुझे सारे विपार मंडल सोलन के लिए व्यक्तिगत तोर पर भी फोन करकर मुझे धन्यवाद किया लेकिन धन्यवाद की बात नहीं है क्योंकि वेपार मंडिल के जितने भी बदाधिकारी है उनका काम सिवा करना है हम सब सिवा भाव से काम कर रहे हैं पहले भी कर रहे थे लोगडाम में भी हमने सिवा की बहुत सारे कमपेंच लाए और आगे भी हम इसी तरह से जो है काम करते रहेगे कोई भी हमारे वैपारी भाई है जो अपनी बात को हम तक उन्चाना चाता हो या कोई इसकी समस्या हो वो मुझे और मेरे पदादिकारी जितने भी है उन सब को टेलीफोन के माद्यम से बता सकता है हमें बुला सकता है जैसे ही हमारे बास समय जो भी होगा हम उससे जुरूर मिलेंगे और कुछ जो समस्या हैं जो हमारे संग्यान में आई है उनका हम बड़ी जल्दी सभी का रिवारन करवाएंगे चाहे वो परशाशन से है चाहे वो नगर परिश्यत से है चाहे वो सरकार से है क्योंकि वेपार मुंडल सोदन अपने आप में परशाशन के लोगों से और नगर परिश्यत से हमारी स्टेट के सरकार से हमारा पूरा तालमेल है आज तक हम जिस भी काम के लिए परशाशन के बास पे परशाशन ने भी हमारी बात को माना और हमारे द्वारा की गई मांग को उन्होंने स्विकार करते हुए एकदम उसको जो है सॉल्व करवाया